नमस्कार, न्यूज रूम में आप सभी का स्वागत है। अर्थव्यवस्था के मोर्चे पर देश को लगातार अच्छी खबरें मिल रही हैं। वैश्विक एजेंसियां जहां भारत की आर्थिक वृद्धि दर का अनुमान बढ़ा रही हैं, वहीं देश में महंगाई लगातार कम हो रही है और रोजगार के अवसर तेजी से बढ़ रहे हैं। यह सब तब है जब लगभग विश्व का हर छोटा बड़ा देश तमाम तरह के झंझटों का सामना कर रहा है, मगर भारत की आर्थिक नीतियों की बदौलत देश लगातार तरक्की के रास्ते पर है। भारत में विदेशी निवेश भी अपने सर्वोच्च स्तर पर है। देश में अगले साल होने वाले लोकसभा चुनाव को देखते हुए कहीं विदेशी निवेशक सतर्क न हो जाएं या अपना निवेश घटाने नहीं लगें, इसके लिए वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने वैश्विक निवेशकों को बड़ा भरोसा भी दिलाया है। हम आपको बता दें कि निर्मला सीतारमण ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के वर्ष 2024 में अच्छे बहुमत के साथ सत्ता में वापसी करने का दावा करते हुए कहा है कि इसे लेकर वैश्विक निवेशकों को घबराने की जरूरत नहीं है। सीतारमण ने यह भी कहा है कि सरकार आर्थिक वृद्धि की रफ्तार तेज करने के लिए व्यवस्थागत सुधार लागू करने के लिए प्रतिबद्ध है। हम आपको बता दें कि वित्त मंत्री ने इंडिया ग्लोबल फोरम की तरफ से आयोजित एक ऑनलाइन चर्चा में शामिल होते हुए कहा, निवेशकों को अप्रैल मई 2024 में होने वाले आम चुनाव के नतीजों को लेकर थोड़ा भी घबराने की जरूरत नहीं है। उन्होंने कहा, निवेशकों की उम्मीद भरा इंतजार करना सामान्य है और मैं इसे समझ सकती हूं, लेकिन मेरे साथ कई लोगों की भारतीय अर्थव्यवस्था पर नज़र है, राजनीतिक माहौल पर नज़र है, जमीनी स्तर की वास्तविकताओं को हम देख रहे हैं। आज स्थिति यही है कि प्रधानमंत्री मोदी वापस आ रहे हैं और अच्छे बहुमत के साथ आ रहे हैं। सीतारमण ने कहा कि प्रधानमंत्री मोदी के नेतृत्व वाली सरकार ने कई पहलें की हैं जिससे हर भारतीय के जीवन में बदलाव आया है और कारोबारी माहौल में सुधार हुआ है। इसके साथ ही उन्होंने कहा कि सरकार ने एक के लिए नहीं बल्कि सबके लिए काम किया है। रोजगार के मोर्चे पर उन्होंने कहा कि सरकार हर महीने आयोजित होने वाले रोजगार मेलों के जरिए इस साल दिसंबर तक देश के युवाओं को 10 लाख नौकरियां देने के लिए प्रतिबद्ध है। इनमें से लगभग 8 लाख नौकरियां इस साल अब तक दी जा चुकी हैं। वित्त मंत्री ने जलवायु कार्रवाई के बारे में कहा, भारत अपने पैसे से इस दिशा में आगे बढ़ रहा है। उन्होंने जीवाश्म ईंधन की जगह स्वच्छ ऊर्जा अपनाने को वित्त पोषण के लिए उभरती और विकासशील अर्थव्यवस्थाओं के लिए एक चुनौती भी बताया। सीतारमण ने भारत पश्चिम एशिया यूरोप संपर्क गलियारा पर इजराइल और फिलिस्तीन में चल रहे संघर्ष के असर के बारे में पूछे जाने पर कहा कि यह एक दीर्घकालिक परियोजना है और यह किसी एक प्रमुख घटना पर निर्भर नहीं होगी। हम आपको याद दिला दें कि प्रस्तावित गलियारे के निर्माण पर सितंबर में नई दिल्ली में आयोजित 18वें जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन के दौरान हस्ताक्षर किए गए थे। यह एक बहुआयामी आर्थिक गलियारा है जिसमें जहाज, रेल और सड़क के कई नेटवर्क शामिल हैं। इस बीच एसएंडपी ग्लोबल रेटिंग्स ने चालू वित्त वर्ष 2023-24 के लिए भारत का वृद्धि अनुमान 6% से बढ़ाकर 6.4% कर दिया है। अमेरिका स्थित एजेंसी ने कहा कि उच्च खाद्य मुद्रास्फीति तथा कमजोर निर्यात से उत्पन्न बाधाएं दूर होती दिख रही हैं, जिसके चलते वृद्धि अनुमान को बढ़ाया गया है। एजेंसी ने हालांकि अगले वित्त वर्ष 2024-25 के लिए वृद्धि अनुमान को घटाकर 6.4% कर दिया है, क्योंकि उसका मानना है कि उच्च आधार प्रभाव तथा धीमी वैश्विक वृद्धि के कारण चालू वित्त वर्ष की दूसरी तिमाही यानी अक्टूबर से मार्च में वृद्धि धीमी रहेगी।
अगर आप भी लेना चाहते हैं देश दुनिया की तमाम जानकारी तो आज ही सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को। साथ ही नीचे दिए बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि हर अपडेट आप तक पहुंच सके।